हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं स्टॉक फॉर मनी यूटूब चनल पर मैं बात करने जा रहा हूं दोस्तों कंपने जे एस डबलू स्टील लिमिटेड के बारे में इस कंपनी ने आज के दिन एक प्रेस रिलीज करके बता है यह देखिए यहां जे डबलू स्टील और जे एफ इस टिल दोनों मिल के इंडिया में एक जोएंट वेंचर कंपनी बनाने वाले हैं जिसमें वह ग्रेन ओर्येंटिड एल्लेक्ट्रिकल स्टील सीट का मैनुफेक्चर करने जा रहा है एक्षुली एक ग्रेन ओरियंटेड एलेक्टरियल सीट होता क्या है दोस्तों यह जिनरली यह वाली सीट जो है हाईली मेगनेटिक मेट्रियाल रहते हैं दोस्तों इनका मेगनेटिक प्रॉपर्टी जो है बहुत ही अच्छा रहता है जिससे लार्ज पावर ट्रांसफर्मर य कूर्स बगेरा यहां पर जनरली बनता है दोस्तों कोयल का जो जो हम जनरली मसीनों में यूज करते हैं ट्रांसफर्मर में यूज करते हैं इसका जेनरेटर जो बड़ी-बड़ी जेनरेटर लगते हैं इसमें यह जो एक ग्रेन ग्रेन ओरियंटेड एलेक्टरिकल सीट यू announced that it had signed a memorandum of understanding to conduct a feasibility study with jf steel corporation gm for your break mo you sound sign why jf is still case up this network strategic alliance partner currently to establish a grain oriented electrical steel seat manufacturing and sell joint venture company in India the plan is to complete the study with current 2021 fiscal year and take appropriate steps to set up joint venture company subject to requisite offer wall or approval milita hai dhustwo to yeh bhoot jolt yahaan pere joint venture company suru karne ja rhe hai next day jsw steel ke kuch financial parameter ke oopar nager ndalong stand alone the revenue dhustwo yahaan pere laata revenue ke june se 10,293 crore 16,797 crore 19,249 crore का यहाँ पर revenue generate यहाँ पर गया जून से अगर देखेंगे जून quarter से company एक growth phase में चल रहा है दोस्तों अगर हम स्टील सेक्टर की बहुत ही जबरदस्त फायदा मिल रहा है नेक्स्ट अगर हम company की net profit को देखेंगे यहाँ पर देखें नेट profit company यह भी generate कर यहाँ पर 146 करोड का सुद घाटा कंपनी को वा था जून में यह 1,692 करोड 2,829 करोड का यहाँ पर जो है net profit generate कर आया यह यह अगर हम year on year की बात करेंगे देखेंगे यहाँ पर सांदर जबर दस जंप आपको देखने के लिए मिलेगा नेक्स्ट आए कंपनी के कुछ दूसरा parameter देखते हैं है सेर होलडिंग पैटन को यहाँ और देखने हैं दोस्तों यहाँ पर देखिए कंपनी के प्रमोटर के पास 44.07 परसेंट यहाँ पर होल्डिंग है अपर यहां पर देखिए मार्श 20 में कंपनी का प्रीज़ टेर था क्वाटरन क्वाटर ये कंपनी का एक जबर्दस पोजिटिव वाली साइन आपको नजर आएगा नेक्स अगर हम इसकी दूसरा होल्डिंग देखेंगे एफ आयाई होल्डिंग यहां पर देखें देखें लेते हैं यहां पर देखें 12.69 परसेंट यहां पर फॉर एन इंवेस जो है बढ़ा रहे हैं यहां पर देखिए 4.9 5.44 6.35 6.8 अब यहां पर चड़ गया है कुल मिला के अगर देखेंगे दोस्तों कंपनी जो स्टील सेक्टर का टाटा स्टील तो पहला नमबर है इसके बाद जेएस डवलू स्टील आएगा दोस्तों इसमें आप निवेस करके चल सकते हैं नेक्स्ट आये कंपनी के कुछ रीटन प्रोफाइल को देखने हैं आप देखें आज के दिन 3.78 परसेंट का जम दोस्तों एक महिने में 35 परसेंट छे महिने में 132 परसेंट पिछले एक साल की अगर हम बात करेंगे देखें 340 परसेंट का यहां पर जबर दस्त आपको देखने के लिए मिलेगा नेक्स्ट अगर हम लॉंग टर्म रिटन की बात करेंगे यहां पर देखेंगे कंपनी पांस साल में 473 परसेंट रिटन दोस्तों और पिछले 10 साल के अगर बात करेंगे आपर 750 परसेंट का एक जबर दस्त रिटन कंपनी कमा के दिया है दो कुछ के दिलते चलते आने वाले समय में जेस डवली स्टील में और भी जवर्दस तेजी आएगे दोस्तों मुझे यह तो उम्मीद है बस आज के लिए इतना था वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर दिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजाए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो और एक दो दोस्तों कर सकते दो Tapi हुंद दोस्तों कर दोस्तों के लिए।